नमस्कार साथ में, सुरागत आपका अमारे यूटूब के रण में हैं, आज ही क्लास में हम पढ़ेंगे विसेशन ठीक हो गया? चलिए संग्या, सर्वनाम और क्रिया के बारे महम लोग पढ़ चुके हैं, इस सनिवार को जो आपका एक्जाम होना है, उसमें भी आपका क्या है, संग्या, सर्वनाम, क्रिया, विसेशन इन टॉपिकों से ही प्रेशन पूशे जाएंगे, मैंने आपको पहले बताया था, ठीक हो गय क्या करेंगे ये, या संग्या सब्द की विसेशता बताएंगे, या सर्वनाम सब्द की विसेशता बताएंगे, ये क्या कराएंगे, विसेशन कराएंगे, एक्जाम्पल से समझते हैं, हमने लिखा, राम अच्छा लड़का है, ठीक हो गया, राम अच्छा लड़का है, अ लड़का जाति वाचत संग्या है पढ़ाया आपको लड़का की विसेश्न कहलाएगा ठीक हो क्या अब विसेश्था किसकी बताई गईं विसेश्था लड़का की बताई गईंढूख लड़का जो सब्द होगा यह क्या कहलाता है यही सब्द विसेश्य कहलाता है ठीक है जिस सब्द की विसेश्ता बताई जाती है उसे विसेश्य कहते हैं और जो विसेश्ता बताई गई होती है उसे विसेश्य कहते है ठीक हो गया अब यहीं पर एक और देख लो ऐसा अगर आ तो आपने आप दिया विसेश्ड या अच्छा आपयों बोल दिए विसेश्ड कि की विसेश्टा बहुत अठ्ट कि बताते है इनको वह लोग कहते हैं परहोविसेश्ट ठीक, ये तीन पॉइंट पहले आप याद करेंगी, विसेशन वह सब्द जो संग्या सरुनाम की विसेशता बताते हैं, विसेश्या जिसकी विसेशता बताई जाती है, प्रविसेशन जो विसेशन की भी विसेशता बताएं, इतना क्लियर होगी आपका, ठीक होगी आप, चलि चार प्रकार के विसेशन, एक आपके पास गुनवाचक विसेशन होता है, ठीक हो गया, गुनवाचक, एक होता है परिमान वाचक, परिमान वाचक विसेशन, एक होता है संख्या वाचक, और एक होता है आपके पास, लास्ट में सार्वनामिक विसेशन, कुंसा? सार्व नामिक विसेशन. ये चार प्रकार्टे हमारे पास क्या होते हैं? अगर आयदा विसेशनों के संख्या कितनी होती है? आप बोलेगे चार. ठीक हो गया? आप बात करते हैं, गुन्वाजद विसेशन में. इसमें क्या-क्या आता है? इसमें रंग आजायेगा? इसमें आकार आ जाएगा ऐसे कि तत्थाब मतलब और नाम और पीला हरा नीला काला यह सब क्या है गुनुबाचत करें अगर आगार की आruktार मतलब लंबा छोटा यह Bem है किसमें आजएगा आपका आगा जाएगा में स्वस्त्य व्यक्ति कैसी है वह सौर्प है रोगी इसमें आजएगा ठीक हो मिरा समय जो आपका समय होता है वह भी जुझ समय प्राता काल चालर कर इता है मेरे या मेरे पास कि लाल पेन है तो पेन की विसेश्था क्या हो गई लाल और लाल कैसा विसेश्था हो जाएगा आपके पास गुण वाचक विसेश्था इतना ठीक है आपनों का इतना के लिए रहे ठीक है वह स्वस्थ व्यक्ति है व्यक्ति की विसेश्था क्या हो गई व्यक्ति स्वस्थ है तो गुण वाचक विसेश्था में क्या आता है रंग आता है आकार मोहन लंबा है मोहन की विसेश्था क्या हो गई वह लंबा है ठीक हो इतना के लिए रहें चलिए बात करते हैं परिमान वाचक विसेशन की परिमान वाचक विसेशन को आप लोग दो परकार में बाढ़ सकते हैं एक आपका निश्चित परिमान वाचक एक आपका और निश्चित परिमान वाचक इस दो में विवाजित होगा, निश्चित परिमार और निश्चित परिमार, परिमार वाचक में सिधा सिधा वो सब्द आते हैं, जिनकी आप क्या कर सकते हैं, माप तॉल कर सकते हैं, जिनको मापा तोला जाएगा, कभी भी कर्फूज मत होना, लिखा होगा, मैंने एक किलो च चीनी खरीदी तो चीनी की विशेष्टा क्या है एक केजी यहां पर अब एक केजी में कभी यह मध्यान रखना कि एक आ गया और आपने संक्या कर दिया गलत हो जाएगा एक किलो जब आप दुकानदार से माँगे ना तो तोल के देगा आपको जो चीजे मातोल की जाती है वो तों को नियुक्स क्कॉंटी समझ ग्रेवा hardest मैने चार मीतर कपड़ा था तो यह सारी जीएगी निश्चित परिमान वाचक में जिनको भी वाणिटि निश्चीत में क्या आएगा मैंने कुछ चावल खरीदे तो किस में आ जाएगा अनिश्चीत वाचक में इतना ठीक है वह ठीक हो गया चलो या और अग्जाम्बन बोलें इसका अनिष्चित वाचक का मैं ने थोड़ा पानी पीया जिया थोड़ा पानी अब थोड़े में कितना आएगा कुछ पता नहीं है चलिए बात की जाए संख्या वाचक विशेशन की तो संख्या वाचक विशेशन भी दो टाइप के होते हैं एक आप संख्य कोगया अब मिश्चित संख्यावाक का हैना इसके कोच पाट पहते हैं जैसे इसमें आएगा खौला को लुदद दीज aquesta पू Crown पूरती वाचक यह सब किसके अंतरकत आते हैं यह आते हैं निश्चित संख्या वाचक के अंतर एक पूर्णांक बोदक पूर्णांक बोदक करम वाचक आवरती वाचक और एक आता इसमें समुदाय वाचक यह समुदाए बोदक को मिश्चित संख्या वाचक धान को यह इसमागा आजब आगा आगा मैंने एक रोटी खाई रोटी को आप कर दो काउंटिंग कर रहे हुए जहांप आप काउंटिंग करोगे मैंने चार पैन खरी दें और एप पुनाँद में एक चार एप और दो कि मैंने आधा रुठी खाई यहां से प्रश्ण बला देता है एक्जामनर तो आप बोलोगे आधा किसमा आगा अपूर्णांक बोदक इधा इधार क्यों क्या आता है राम का राम का अपनी क्लास में च often welcome अपर क्रा वाचर में की राधर प्रत्म दुंतिय इस प्रपाड से आवश्तिक आता है यहां पर आवयरति होती है जैसे किया मतलब 1 गुना दो गुना, दो गुना कब होगा, जब पहले को आप रिपीट दो बार करते हों, दो गुना हो जागा, यहां पर आता है दो गुना, तीन गुना, चार गुना, इस प्रकार के सब, मैंने आज चार गुना पहन खरीदे, ठीक हो गया, मैंने आज पहले की अपेक्षा, चार गु आप लोग बड़ा कंठी होते हों पर लिखा हुआ है आज मैंने चार गुना प्यान खरीदे जब आपको एक गुना पता होगा तब यह आपने आज चार गुना खरीदे तो किसमा आता है निष्चि निष्चि संख्या में आता है और उसके भी आवरती वाचक के अंतरकता है कि आना है ना दोनों तीनों चारों पांचों इस प्रकार उनका क्या बन रहा है समुदायग बन रहता है n Alan इतना के लिया रे संख्या वाचत में वो चीजी आएंडी जिनको आप गिन पाओगे जैसे मैंने दो दर्जन केले करिदें का अब दो अनिष्चित संख्या में क्या होगा मैंने कुछ पैन खरीदे अब कुछ पैन तो गिने जाएंगे संख्या वाचक तो है लेकिन कुछ किसमा जा यागा अनिष्चि संख्या वाच अच्मा जाएगा ठीक हो गया आज सब विध्यार्थी आएं अब सब को हम अचा एक नट दिखना है अगर मैंने बուला आज कख्चा में सभी विध्यार्थी आये हैं ठीक हो गया इसको आप बढ़ाएंगे आज विद्यार्थी आरे हैं इसको आप लोग बठाएंगे निश्चित संख्या वाचग होगा या अनिश्चित संख्या वाचग होगा इसको एक कमेंट जरू करना इसका वही तो अंगार है बात करते हैं सारव नामिक कि विशेसन लिए तो योच सफटों की विशेस्ता बताते हैं लेकिन सारवनामिक विशेस्ता क्या होती है वह सब्द जो सिर्फ किसकी विशेस्ता बताईये सरवनाम सब्दों की विसेश्था बताते हैं उनको सार्वनामिक विसेश्था कहते हैं जैसे यह पुस्तक मेरी है अब यहां पर यहां सब्द है वो किसकी विसेश्था बता रहा है पुस्तक की विसेश्था बता रहा है यहां पर यह क्या हो जाएगा सार्वनामिक विसेश्था आपने एक निश्चय वाजक सरुनाम पढ़ा होगा वो क्या होता है यहां मेरी पुस्तक है ठीक हो गया मैं बोलूँगा यहां मेरी पुस्तक है अब देखों यहां पर यह संद क्या रहा है मेरी संद आ रहा है मेरी संद क्या है यह सरुनाम संद है यहां पर सरुनाम संद क्या सरुनाम क्या क्या रहा है यहां पर भी सरुनाम आ रहा है इसका मतलब यह सरुनाम विशेशन नहीं है जब क्या होगा सरुनाम सब्द जा रहा है इसके बाद क्या होगा कोई संग्या संद होगा तब ही क्या होगा संग्या संद्द की विशेष्था को सवनाम बताएगा वहीं पर क्या होगा सारुनामी विशेष्था होगा अगर दो सरुनाम सब्द साथ में आ रहे हैं तो आप निच्चे वाचक सरुनाम होता है इसमें आप लोग गलती करते हैं बड़ी जालब अगर कहीं पर ऐसा आ जाए वह चला गया तब यहां पर यह वह क्या है पुरुस वाचक सरुनाम है आपको पढ़ाया गया है सरुनाम कब होगा जब सरुनाम सब्द के बाल क्या आना चाहिए संग्या आना चाहिए अब जो बच्चों पुरा पढ़ रहे हैं जो डेवन से क्लासे ले रहे हैं उनको थोड़ा बहुत समझ में चीज़ें आरे हैं ठीक हो गया तो यह आपका था विश्य सक्टर इसमें इ